भोगों का फल भुगतना ही पड़ता है। रोग शरीर में आता है, मुझमें नहीं। इसीलिए भोजन में समय न लगाओ और आत्म आराधना में लगाओ। जय जिनेंद्र, स्वागत है आपका जैन शुद्ध व्यंजन में। आज बनाने जा रहे हैं मसालेदार पानी पूरी। तो आइए देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की आवश्यकता लगेगी। हमें पूरी बनाने के लिए चाहिए गेहूँ का आटा एक कप, जो थोड़ा सा मोटा होगा, जैसे बाटी का होता दरदरा आटा, वैसा हमें चाहिए। और एक कटोरी छना हुआ जल, थोड़ा सा सेंधा नमक उसमें डालेंगे। इसमें हमें कुछ मोइन वगैरह कुछ नहीं डालना है, सिर्फ नमक डालना है। और हम नॉर्मल अपने पानी से जो हमारा गर्म किया हुआ है मर्यादित, उससे हम इसको सख्त गूँथेंगे। देखिए ये गीला नहीं होना चाहिए, इसे थोड़ा सा सख्त गूँथेंगे जिससे हमारी पूरियाँ बहुत अच्छी क्रिस्पी बनेगी। तो हम इस तरीके से इसका आटा लगा के रख देंगे। इसको 10 मिनट हम रेस्ट के लिए रखेंगे आटे को, जिससे जो हमारा आटा मोटा है तो ये थोड़ा सा फूल जाएगा। और उसके बाद इसको अच्छी तरीके से मसल मसल के लगाएंगे, थोड़ा सा फेंट लेंगे इसको, तो उससे हमारी पूरियाँ जो अच्छे से सॉफ्ट होगी। देखिए हमने इसमें आधा से थोड़ा सा ज़्यादा हमारा पानी इसमें लगा है। हम पानी को अंदाज से थोड़ा थोड़ा डालते जाएंगे, यदि ज़्यादा गीला हो जाएगा तो हमारा पूरियाँ फिर अच्छे से नहीं बनेंगी। तो देखिए इस तरीके से हमें थोड़ा सा सख्त उसनना है। इसको ऐसे गूँथ के और हम इसको ढककर अच्छी तरीके से थोड़ी सी देर के लिए छोड़ देंगे। बनाने के लिए हमें इसके लिए चाहिए कच्चे केले, दो से तीन कच्चे केले लेंगे हम, उसको हम कुकर में बॉईल कर लेंगे और उसका मसाला बनाएंगे। यदि आप कच्चे केले का मसाला नहीं बनाना चाहते हैं तो आप मूंग चौले किसी भी खड़ी चीज़ का भी मसाला बना सकते हैं। तो देखिए हमने ये हमारे दस मिनट हो गए। उसके बाद हम इसे हम रोटी को इस तरीके से गोले बना के और लंबा लंबा गोल रोटी बना के और उसे हम कटिंग कर लेंगे उसकी। रोटी को हम पट, पलटा पलटा के और थोड़ा सा पतला भी लेंगे, बहुत ज़्यादा थिक भी नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। तो देखिए इस तरीके से हमने कटिंग करके एक साफ़ कपड़े को गीला करके और उसके हमने ऊपर ये सब रख दिए क्योंकि हमारी सूख ना जाए। उसके बाद से इसके ऊपर एक और कपड़ा डाल देंगे और उसके बाद गरम-गरम तेल में हम इसे तलेंगे। पहले तेल को अच्छा गरम करेंगे, धुआं आने जितना, बहुत ज़्यादा तेज़ धुआं भी नहीं होना चाहिए, थोड़ा धुआं जिससे इसके आसपास में छोटे-छोटे से बबल्स की रिंग बन जाए। बस उसमें हम एक गरम-गरम में ही इनको डालेंगे पहले, ये अच्छे से फूल जाएगी। उसके बाद हम फ्लेम को लो कर देंगे, वरना ये हमारी जल जाएगी, ऊपर से तो कड़क हो जाएगी लेकिन अंदर से नरम रह जाएगी। तो इस प्रकार हम सारी पूरियों को तल लेंगे। पूरी को डालने के बाद इसे हल्के हाथों से दबाना है जिससे यह फूल आसानी से फूल जाए। वैसे तो ये जब अच्छी बनी होगी तो बिना उसके भी बहुत अच्छे से फूल जाती है। एक बात ध्यान रखिए, इसको तेल हमें इसमें अच्छे से चाहिए, लेकिन यदि हमारे पास कभी कम तेल बचा बच जाए तो भी इसमें देखिए तब भी पूरियाँ फूल जाएगी। अगर आपकी अच्छे से बनी है तो देखिए ये बहुत अच्छे से आपकी कम तेल में भी फूल जाएगी। तो आप इस तरीके से पूरियाँ बना लें।
और देखिए, जब तक हम मसाले की तैयारी करते हैं, ये हमने कच्चे केले लिए हैं और कच्चे केले को हमने मैश कर लिया है। इसमें थोड़ी सी हरी मिर्ची डाली है, थोड़ा सा सेंधा नमक डाला है और थोड़ी सी खांड शुगर और नींबू का रस हमने इसमें अच्छे से डाला है और हमने इसका ऐसा मसाला बना लिया। ऊपर से जीरे का तड़का डाल दिया है। ककड़ी और इसको हम बारीक कट कर लेंगे। शिमला मिर्ची ककड़ी को थोड़े से अनार के दाने लेंगे। ये हमने पानी पानी पूरी का बनाया है। इस पानी में हमने छना हुआ जल यूज़ किया है और उसके अंदर नींबू डाला है, एक नींबू का रस। या फिर जब कच्ची कैरी आती है तो आप कच्चे कैरी का पल्प डाल देंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। मैंने इसमें कच्ची कैरी का पल्प भी डाला है और नींबू भी डाला है, दोनों आधी आधी मात्रा में डाले हैं। इसके साथ हम इसमें इमली का रस भी डाल सकते हैं खटाई के लिए, तो बहुत टेस्ट अच्छा इसका अच्छे से बनेगा। इसमें हम थोड़ा सा जीरा पाउडर डालेंगे, थोड़ा सा सौंफ का पाउडर डालेंगे, नमक डालेंगे, या जो हमारा पानी पूरी का पने का मसाला होता है वो भी हम इसके अंदर डाल सकते हैं।
के लिए आप कच्चे आम का पना वाला वीडियो अवश्य देखें, उससे आपको पानी एकदम परफेक्ट बनेगा। इसमें पानी का टेस्ट एकदम परफेक्ट होना चाहिए, खट्टा मीठा चटपटा। इसमें आप घर का बना हुआ शुद्ध काला नमक भी बना सकते हैं। आप हमारी लिंक पे देखिए, वीडियोज़ आपको मिल जाएगा काला नमक बनाने का, जो बहुत ही आसानी से घर में बन जाता है। तो आप उसका भी थोड़ा सा उपयोग करेंगे तो अच्छा टेस्ट आएगा।
तो इस तरीके से देखिए हमने पूरी के अंदर इसको फील कर लिया है और डेकोरेट करके ये हमारी तैयार है।
हमारे एक कटोरी जो गेहूँ का आटा हमने लिया, इसमें आराम से 30 से 35 पूरियाँ बन जाती है। तो इस तरीके से आप बनाएं और मर्यादा से बाहर भी नहीं होगी। यदि आपको ज़्यादा बनानी है तो आप क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं। तो इस प्रकार हम घर में ही शुद्ध पानी पूरी को बना सकते हैं। और देखिए इसमें हमें किसी भी प्रकार की सौंठ या काला नमक वगैरह बाज़ार वाले का यूज़ नहीं करना है। घर का ही शुद्ध बना हुआ वन व्यंजन ही हमें बनाना है। उससे हम हिंसा के दोष से भी बचेंगे और स्वस्थ रहेंगे। देखिए क्रिस्पी पानी पूरी बनाने के लिए बस आपको उसके आटा लगाने का ख्याल रखना है। मैं उसकी पतला मोटा उसका भी आपको ख्याल रखना है, पलट पलट कर बेलना है और तलते समय सावधानी पूर्वक तलना है, जिससे इसकी दोनों परतें एक जैसी खुलेगी और पानी पूरी अच्छी क्रिस्पी बनेगी।
देखिए पूरी की मर्यादा 24 घंटे की एक दिन की, लेकिन ये पानी पूरी हमने कड़क तली हुई है, इसलिए ये दो दिन तक भी आपकी प्रयोग में ला, लाई जा सकती है। तो आप मर्यादा का विचार कर कर ही इसे बनाएं और स्वस्थ रहें, प्रसन्न रहें। घर में शुद्ध चरणानुयोग के अनुसार।